फाइनली जी कैम 7.0 जो है अब आपके Redmi Note 5 Pro के लिए एविलेबल है जो कि MIU 10 और MIU 11 रोम और किसी भी कस्टम रोम पर परफेक्टली काम कर रहा है पहले जो जी कैम आ रहे थे उसके इंदर स्लो मोशन काम नहीं कर रहा था पोर्टरेंड मोड में कुछ दिक्कत आ रही थी और वीडियो रिकॉर्डिंग में भी कुछ दिक्कत आ रही थी तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह है Redmi Note 5 Pro की किसी भी फोन के अंदर अगर आप Google कैमरे को यूज़ करना चाहते हैं तो आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि आपके फोन के अंदर जो है Camera to API enabled होना चाहिए आप उसको कैसे चेक कर सकते हैं आप Google Play Store पर जाइए एक application आती है Manual Camera Compatibility Test उसको अपने फोन में एक बाद स्टार्ट किए जिए अगर आपको सारे के सारे मांक जो है ग्रीन मिलते हैं that means Camera to API enabled है अगर Enable नहीं है तो आप उसको Enable भी कर सकते हैं उसका एक औरड़ी में वीडिय देखने को मिलते हैं आपको Shutter button यहां देखने को मिलते हैं और जितने भी options है अब आपको नीचे देखने को मिलते हैं मैंने इससे कुछ pictures को भी शूट किया है और वीडियो को भी शूट किया है जो कि पर्फेक्टली काम किया है ये portrait mode पर हमने पीचर क्लिक की है आप देख पारे होंगे सारा focus जो है हमारे पीचे हालक है उसके उपर है और जो कार जो है पूरी तरीके से ब्लर हो गई है और यह second portrait है जिसमें सारा का सारा focus हमारी कार के उपर है और जो पीछी जितना भी background है वो सारा blur हो चुका है अगली जो आप देख पारे होंगी हमने time-lapse में एक अगर आप चाते हैं इसके settings में कुछ changes करना चाते हैं तो आप settings के button पर जाए और यहां पर जाके आप छोटे मोटे changes कर सेते हैं advance के अंदर अगर आप जो में changes करना चाते हैं इस time पर इसके अंदर सारी चीज़ें perfectly काम कर रहे हैं मैं आपको दिखाता हूँ अगर आप developer settings में इसके अंदर जो है अभी वो कम नहीं कर रहा है मैं आपको दिखांगे साओं camera में सारी सारी चीजें perfectly काम कर रहे है यृद की दिकति कर रहे हैं आपको लेंस बलर का ऑप्शिन मिल जाता है जो की perfectly इसके अंदर काम कर रहे है的 वीडियो की बात करें तो वीडियो में आप जो पर प्रॉब्म देखने को मुझती थी और वीडियो को आप शूट नहीं कर पाते थे एक ची और बता ज़ता हूं है इसके अंदर के अंदर पर इंसके और अब करना है तो अपको क्या से इंस्टाल करना है जिसको आपने डाउनलोड कर लेना है और इंस्टॉल करना है मैं दिखा जिता हूँ कौन सी वो APK फाइल है तो यह दिखिए आपने डाउनलोड सेक्शन में जाते हैं और मैंनी इस फाइल को डाउनलोड करका है जो कि है PMGC 7.0.009 यह वो फाइल है इसको आपने डाउनलोड कर लेना है इस फाइल को डाउनलोड करने के बाद सिंपली आप इसको इंस्टॉल करेंगे और गूगल कैमरा आपके फोन में परफेक्टली काम करेंगा यह हमने अपने Mio 10, Mio 11 और Pixel Experience Room है उसमें इंस्टॉल करेंगे दिखा तीनों यहां कि हर चीज में यह परफेक्टली अब काम कर ला है सिर्फ मैंने आपको जो बताया है कि मैनूल कम्रा कमपेटिबिल्टी से आपको चेक कर लेना है केमरा टू एक चीज और अगर आपको पुराना जी केम यूज कर रहे हैं तो इस जी केम को इंस्टॉल करने से पहले आ आड़ी अय शन्त टाइमर ऐ nope all Совет को बताव कि अब आपको पर ही देखने को में भी कि अब आपको यहां पर सारी नी मिलता है नहीं को पहले आपको लिए रेघुटेंग और से عपकी सारी नहीं पूक्शन दीखने को मिलता था तंध जो कि दीकां सेक्श पॉइंड जिघ 4 का camera है उसके अंदर काफी सारी चीजें चेंज करती गहीं आप इसकी settings में जाके छोटे मोटे changes कर जाते हैं इस time पर ये Redmi Note 5 Pro के लिए stable Gcam 7.0 है हाँ अगर comparison करें 6.3 और 7.0 को थोड़ा सा आपको difference देखने को मिलेगा बट आने वाले दिनों में जैसे Google Pixel 4 launch उसके बाद जो काफी और भी stable version आएंगे और आपको काफी सारे और भी features इसके अंदर देखने को मिलेंगे आपको इसके अंदर astro photography mode भी मिल सकता है तो बस इस तरीके साब Gcam 7.0 जो हैं अपने phone के अंदर use कर सकते हैं तो उमीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आए